भारत में एक गुरु की भूमिका इसीलिए है और गुरु की घटना इसीलिए यहाँ घटी भी कि कम से कम एक स्रोत ऐसा है जिस पर हम सौ फीसदी विश्वास करें, ट्रस्ट करें। विश्वास शब्द से थोड़ी अड़चन होती है लोगों को। अब इसमें एक अड़चन और उठेगी, एक प्रश्न कि लोग कहेंगे गुरु के ऊपर सौ फीसदी ट्रस्ट कैसे करें, कुछ तो अपना विवेक रखना चाहिए। मान लो गुरु गलत हुआ तो, जैसा कि आजकल तुम रोज समाचारों में देखते हो, तो तुमको लगता है कि पता नहीं अगर गुरु गड़बड़ हुए तो। लेकिन इसमें भी एक रहस्य है। भारत ने गुरु की घटना बनाई ही इसलिए कि अगर तुम सौ फीसदी ट्रस्ट कर पाओ तो गुरु सही है या गलत इससे भी फर्क नहीं पड़ता। सही है तब तो सोने पे सुहागा, तब तो तुम्हें बहुत ज़्यादा सहायता मिलने ही वाली है। और अगर वो नहीं भी सही है, मान लो वो गुरु का अभिनय ही कर रहा है, मान लो वो एक छद्म रूप से ही गुरु का काम कर रहा है और तुमने सौ प्रतिशत उसमें भरोसा कर लिया है, तो तुम उपलब्ध हो जाओगे, क्योंकि तुम्हारे अंदर एक नया आयाम पैदा हुआ है जो जोड़ेगा, जो तुम्हारे खंडों को इकट्ठा करेगा। कहीं से तो तुम्हारे पास एक ऐसा एडहेसिव आ गया है। ट्रस्ट वही एक सुपर ग्लू है जो सारे खंडों को जोड़ता है। इसीलिए एक घटना और एक कथा मुझे हमेशा से और प्रिय रही है, बहुत बार मैं चर्चा करता रहा हूँ मिलारेपा की। तिब्बत के संबुद्ध सदगुरु मिलारेपा, वो इस बात के सबसे ज्वलंत उदाहरण हैं कि एक कम प्रतिभाशाली और भटके हुए गुरु के साथ होकर भी व्यक्ति उपलब्ध हो जाता है। कहते हैं मिलारेपा के अंदर इतनी तीव्र प्यास थी, इतनी तीव्र प्यास, उनको लगता था कि कोई गुरु मिले और मेरा मार्गदर्शन करे। तो किसी ने उनको बताया कि जंगल में एक महात्मा हैं। मिलारेपा पहुंचे वहां पर, बहुत भीड़ भी थी और अक्सर छद्म गुरुओं के पास भीड़ लगते देर नहीं लगती, क्योंकि भीड़ के अपने प्रलोभन होते हैं। इसलिए भीड़ से कभी आंकने मत बैठ जाना कि सही क्या है गलत क्या है। भीड़ तो नादान लोगों की ही ज़्यादा होती है। तुम समझदार लोग ढूंढने निकलोगे कितने मिलेंगे? तो अगर भीड़ के ऊपर तय करेंगे तब तो मुश्किल होगी। तो मिलारेपा को वहाँ भीड़ दिखाई दी, वो प्रभावित हुए, उनको लगा वक्त कम है, इस खोज में हम वक्त निकालें कि इस गुरु को ढूंढें उस गुरु को। और मिलारेपा के अंदर इतनी तीव्र प्यास थी कि उन्होंने कहा कि मुझे अभी दीक्षा दें, मुझे साधना का मार्ग बताएं। इतनी जोर से, इतने तीव्र ढंग से उन्होंने अपनी बात रखी कि वो गुरु भी थोड़ा अंदर से घबराया, क्योंकि आज तक ऐसे जोर शोर से तो कोई आया ही नहीं था। अक्सर तो लोगों को पकड़ना पड़ता है कि दीक्षा ले रहे हो, साधना करो। ध्यान करने के लिए भी कन्विंस करना पड़ता है, प्रचार करना पड़ता है, बहुत सारे मेथड अप्लाई करने पड़ते हैं, फिर पकड़ना पड़ता है, समझाना पड़ता है, प्रलोभन देने पड़ते हैं उसको कि ध्यान करोगे तो ऐसा हो जाएगा, ध्यान करोगे तो वैसा हो जाएगा, फिर वो ध्यान करने लगता है। तो आमतौर से तो उस गुरु ने ऐसे ही लोग देखे थे। ये एक ऐसा आदमी जो कह रहा है कि सारी बात खत्म अभी के अभी, वक्त नहीं मेरे पास। खैर, मिलारेपा साधना में उतर गए। गुरु जो बताता था वो करते थे, जो कह देता था वो करते थे, पूर्ण ढंग से। अगर वो कह दे तीस दिन उपवास करना है तो वो इकतीस दिन करें, वो कह दें कि तुम्हें हफ्ते भर मौन रहना है तो वो दस दिन मौन रहें, वो एक कदम आगे। इतनी तीव्रता उनके अंदर। और फिर धीरे धीरे उनके अंदर बोध की रोशनी उतरने लगी, उनकी चमक फैलने लगी। लोग उस सुगंध को महसूस करके मिलारेपा के पास इकट्ठे होने लगे, क्योंकि ये ऐसी घटना होती है कि सुगंध छुपती नहीं, बिखरने लगती। तो उस गुरु के शिष्य गुरु के पास सूचना लेकर जाने लगे कि आपका जो शिष्य है मिलारेपा, वो अब अहंकारी होता जा रहा है, अब उसके पास भी भीड़ लगने लगी है और कहीं ऐसा ना हो वो आपके लिए खतरा बन जाए। अक्सर गुरुओं की और देवताओं की गद्दियां खतरे में रहती हैं। तुम्हारे पौराणिक देवता भी हमेशा खतरे में रहते हैं, कौन आ रहा है, और तुम्हारे गुरु भी।
तो गुरु को फिर जब बहुत ज़्यादा कान भरे गए और शिष्यों ने सुझाया कि ऐसा है, अब इसकी परीक्षा ले डालिए, दूध का दूध पानी का पानी हो जाए, और परीक्षा में सफल तो होना नहीं है, झंझट भी मिटेगी और जो इसका आभा मंडल फैल रहा है वो ख़त्म होगा और हम लोग शांति से अपनी साधना करते रहेंगे। शांति से साधना वहाँ भी लोग करते हैं, ऐसी बातों में भी। तो गुरु ने मिलारेपा को बुलाया। मिलारेपा ने कहा कि क्या आज्ञा है मेरे लिए? उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि तुम्हारे अंदर साधना की सिद्धि आ गई है और इस पहाड़ी के नीचे तुम छलांग ले जाओ। कहा ले जाऊं छलांग? गुरु ने कहा ले जाओ, अस्तित्व संभालेगा। अब अस्तित्व संभालेगा ये तो गुरु ने बहुत बार बोला था, लेकिन उसको पता नहीं था कि अस्तित्व संभालता भी है कि नहीं संभालता है, कैसे संभालता है। मिलारेपा ने कोई प्रतिप्रश्न नहीं किया, वो सीधे गया और कगार से छलांग लगा दी। सब स्तब्ध रह गए, सबको लगा कि पता नहीं क्या हुआ, बचने की तो कोई संभावना नहीं थी। नीचे गहरी खाई थी, गहरी घाटी, सब नीचे गए, देखा कि मिलारेपा एक चट्टान पर ध्यान में बैठा हुआ है। तो सबने पूछा कि कैसे किया ऐसा? ने कहा मैं क्या करता हूँ, ये तो गुरुदेव करते हैं। गुरुदेव ने कहा कूद जाओ, मैं कूद गया, उन्होंने बचा लिया। अब गुरु को भी थोड़ी शंका हुई, तो फिर उसने एक और आयोजन किया। एक झोपड़ी फूस की बनवाई गई, मिलारेपा को उसमें ध्यान करने के लिए कहा गया और उसमें आग लगा दी गई। झोपड़ी जल उठी, राख बैठ गई। दूर से सब सहमे हुए देख रहे थे, उनको लगा मिलारेपा भी जलकर समाप्त हो गया होगा। जब वो गए, राख हटाई तो देखा मिलारेपा ध्यान में बैठा हुआ है, उसको एक खरोंच भी नहीं आई। तो गुरु ने पूछा कैसे हुआ ये? उन्होंने कहा आप भी मजाक करते हैं, मैंने आपका नाम लिया, आग में बैठ गया, कुछ नहीं फर्क पड़ा। गुरु ने कहा अब ये कुछ ज़्यादा हो रहा है, अब इसकी परीक्षा और ली जाए। तो मिलारेपा से कहा कि तो फिर तुम इस नदी को पार कर जाओ। सामने एक नदी बह रही थी। मिलारेपा उठा और नदी के ऊपर चल गया, दूसरे किनारे जाके वापस लौट आया।
तो गुरु ने कहा कैसे किया तुमने? उसने कहा आप ही ने तो सिखाया है, मैंने आपका नाम लिया, नदी पार कर गया। तो गुरु को लगा कि जब मेरा नाम नदी पार करवा सकता है तो मैं भी कोशिश करके देख लेता हूँ आज। तो उसने भी कदम रखा और डुबकी खा गया। मिलारेपा गया, नीचे से गुरु को निकाल के लाया। तो गुरु ने कहा ये क्या है? मिलारेपा ने कहा कुछ नहीं है, मैं तो आप पे सौ प्रतिशत श्रद्धा रखता हूँ, आप ही अपने ऊपर सौ प्रतिशत श्रद्धा नहीं रखते। और इतिहास में ये पहली घटना है कि एक गुरु ने अपने शिष्य से कहा कि अब मुझे दीक्षा दें, अब मुझे मार्ग दिखाएं। और मिलारेपा ने फिर उन्हें मार्ग दिखाया। तो घटना संभव है अगर तुम सौ फीसदी हो पाओ। सौ फीसदी श्रद्धा ही चमत्कार है। सही गलत के आकलन बहुत मायने नहीं रखते हैं।